असलाम अलेकुन नाजरीन आज मैं बनाने जा रही हूं कर दो अदद प्याज लूगी ठीक है ठीक है प्याज मैंने चॉप कर ली है चले बई शुरू करते है तेल मैं डाल रहे हैं तकरीब अधा कप प्याज मैंने चॉप कर लिए बारीक चूला भी मैं फुल रखोंगी बिसमिल्लाय माले रही है ठीक है जी क्याज बननी चुड़ू हो गई है मेरी क्याज जाल दी है मैंने दो कप दो अदद क्याज को थोड़ा ब्राउन कर लेंगे हमारी घर में कलेजी का सालन बहुत शौक से खाया जाता है कलेजी मैंने दो के साफ करके यह देखें दो के साफ करके नमक और सिर्का लगा के रख लिए यह देखें बिल्कुल साफ सुत्री कलेजी है पांच मिनट में साथ मिनट ठाडली लेती है पकने के लिए लेकिन आज सालन बना रही हूं दो टेबिल स्पून मैंने अद्रक लस्तन का पेस्ट डाला है क्योंकि मुझे आज सालन चाहिए वेल्कम बैक वीवर्स यह हमारी प्यास काफी पिंक हो चुकी हमको इसको ब्राउन नहीं करना पुली कुक नहीं करना इसमें तकरीबन मैंने साथ की हुई कलेजी डाल दूंगी आदा किलो के खरीब है अब कलेजी क्योंके ज्यादा देर पकेगी तो गुई हो जाए चबनी चबनी हो जाएगी हमें ज्यादा देर नहीं पकानी है नेकर पुर ज्यादा क्लेजी डालने के फॉरण बात यह है घनिया आधी चमची नमक आधी चमची हम लोग नमक कम खाते हैं थोड़ा सा आप लोग अपने इसाफसे जैसे आपका टेस्ट है उसे उसाफसे आधी चमची लाल मिर्चे आधी चमची गराम असाला आधी- चमची अब इसको मसाले को सिर्फ मैं मिक्स करूंगी और तक्रीबन 15-20 मिनट के लिए पकने के लिए रख दूंगी सिलो आंच तक्रीबन 15-20 मिनट के लिए अधा कप पानी तोड़ा सा ताके मसाला ना जले अइसा नहीं है कि पानी का पूरा नशकारे कर दिये शिर्फ यह कि मसाला जलना ना चुड़ाए मसाले की प्रोटेक्शन के लिए खुश्बू आने चुड़ा होगी है यह देहें आधा कप पानी मैंने तक्रीबन अपने हिसाब से डाल दिया और मैं इसको 15-20 मिनट के लिए ढग कर पकाऊंगी ठीक है सिलो आज पर असलाम अलेकुम मेरी प्यारी प्यारी बेहनों आज मैं बना रही हूँ लाइफ कोकिंग में कलेजी का सालन पता है मुझे बक्राई दाने वाली है सबको बहुत शौक होगा कलेजी के नई नई चीज़े बनाने का नई ने डिशिस का आजाओ सारी तर्टी मिनेट्स बाद कूप कलेजी हमारी दमा दम पे तयार हो गई है तक्रीब कुलते हैं स्मेल आसम है कलेजी अच्छे से गल गई है देखें कलेजी ना तो काली पड़ी है मटन कलेजी है बाज दफासालन में कलेजी काली नहीं पड़ी है तो अब हम अपने फाइनल टैच्छ की तरफ चलते हूं अब हमारा फाइनल फाइनल है दो चमची छोटी वाली मैंने जीरा डाला जीरा हम लोग बहुत शौक से खाते हैं इसलिए मैं तीनी चमच डालूंगे आप लोगों को डालना हूं तो दो चमच बहुत है इसके लिए सालन मेरा रेड़ी है फाइनल है ठीक है गल गया है सब एक चमच दही एरा एक चमच और ठीक है आदा किलो में दो चमच दही डाला मैंने अब क्यूंके रोगन है रोगन भी लाना है ठीक है अब हमारा अब हम चूला थोड़ा थोड़ा तेज करके आज को तेज करके इसको थोड़ा सा दरी जब तक अच्छे से मिक्स न हो जाए कलेजी हमारी रेडी है बस हम आप इसके रोगन के लिए तयारी कर रहे है तो नाइस ओफ यूँ मेरी छोटी सी हेलपर है मेरी छोटी सी भेहन चमच चलाते रहना है याद रखें कलेजी क्यूंके बहुत डेलिकेट होती है यह देखिए हमारी जटपट कलेजी और इसमें मज़ेगी बात में आपको दिखाएं क्यूंके लेजी काली नहीं हो लिए ऐसी होती है ना काली हो जाती है या वो जिसको सीखना हूँ आप मुझे जिसको भी ये ट्रिक चाहिए हो मुझे इंबॉक्स कर दे कमेंट बोल दे मैं उसको परिसनली जवाब देजींगी क्या आप कलेजी काली कैसे मुझे नहीं हो बखरी दाने वाली है देखें खानी का दिल चाह रहा है ना बस मेरी पाइनल के है मैं निकाल लेए इसको देशा उपकर लेए तो चले मैं डिश आउट करके आपको दिखाते हैं अच्छा डिश आउट करने से पहले ही इतर आना था मैं इसमें धनिया और पॉदीना काटबू यह मैंने धनिया और पॉदीना दोनो डाले है अंदाजे से एक एक यह लीजिए मज़ेदार यह बनाईया है आज मैंने धजपट कलेजी मैमान आज रहें 15-20 मिनट आधा घंटा लगता है कलेजी को रेडी होने में यह देखें कलेजी को कलेजी के सालन को पहले मोटे मोल कलेजी निकालेंगी सारी कलेजी को पहला है कुला और बिटा की कप्ड़ा रेना मुची अगाने के जिने हमारी कलेजी जबरतास किसिम की आपके सामने बड़े मज़े का कलेजी का सालन आज तयार किया है इसके उपर ज़रा सा जाइखे के लिए मैं ये चिली फ्लेक्स क्योंकि कलेजी तो होती है मज़े की चटपटी अधरक अधरक डाल दी गार्णिश करने के लिए और मैं धनिया पोदीना उपर से थोड़ा सा डाल दे हूं जस्टू लोग चलें जी अच्छा लगे और उपर से एक चीज जरूर याद रखेगा जैतून का तील थोड़ा सा डीजल करने की अल्ला अच्छा लगे तो घर में ट्राइब कीजे और मुझे बताईए कि कैसा लगा शुक्रिया बहुत बहुत अच्छा लगे मेरा चैनल सब्सक्राइब क कीजिए और लाइक कीजिए शुक्रिया बहुत बहुत अल्ला हाफिस